रविवार को शिवलिंग पर कितने लोटा जल चढ़ाना चाहिए? इन पाँच तरीकों से जल चढ़ाने से भोलेनाथ अति प्रसन्न होते हैं और हर दुख दर्द हर लेते हैं। शिवपुराण के अनुसार घर के आसपास जो शिव मंदिर है, वहाँ प्रतिदिन एक लोटा जल चढ़ाएँ। ऐसा करने से शिव जी अति प्रसन्न होते हैं और वह आपके ऊपर हमेशा अपना हाथ रखते हैं, जिससे वह आपको हर दुख दर्द चुनौती को पार करके मंजिल तक पहुंचाते हैं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर बोले। रविवार को सूर्य देव को ज़रूर चढ़ाएँ जल। सभी समस्याओं से मिलेगी मुक्ति। सूर्य भगवान होंगे प्रसन्न करेंगे, आपके मन वांछित फल प्राप्त कौन सा वह एक मंत्र जाप करने से। सूर्य भगवान आपकी हर कष्ट मिटा देंगे, भगवान सूर्य को जल चढ़ाते समय सूर्य मंत्र का जाप करें। तांबे के पात्र से ही जल चढ़ाना चाहिए। जानने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। जल चढ़ाते समय इन बातों का रखें ध्यान। रखें कुछ बातों का ध्यान। मान्यताओं के अनुसार गलत तरीके से जल अर्पित करने से सूर्य भगवान हो जाते हैं। क्रोधित क्रोध से बचना चाहते हैं तो इन उपायों को जरूर करें। भगवान सूर्य को तांबे के पात्र से ही जल चढ़ाएँ। जल चढ़ाते समय दोनों हाथों से तांबे को पात्र को पकड़े। सूर्य को जल चढ़ाते समय उसमें फूल या चावल जरूर डालें। दोनों हाथों से सूर्य को जल चढ़ाते समय यह ध्यान रखें कि उसमें सूर्य की किरणों की धार जरूर दिखाई दे। सूर्य को जल पूर्व दिशा में मुख करके ही चढ़ाएँ। जल देने से पहले कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। किसी भी दिशा में खड़ा होकर जल अर्पित नहीं करना चाहिए। जल अर्पित करने का सही दिशा में खड़ा होकर ही जल भगवान को देना चाहिए। जल चढ़ाते समय यह ध्यान रखें कि जल आपके पैरों को स्पर्श न करे। पैरों पर जल का चिता पड़ने से आपको दोष लगता है। जल का चित कभी भी पैर पर नहीं गिरना चाहिए। किसी गमले या पौधे के नीचे भगवान को जल अर्पित करना चाहिए। यदि किसी दिन सूर्यदेव नजर न आ रहे हों तो भी पूर्व दिशा की ओर मुख करके ही जल चढ़ाएँ। रविवार का दिन सूर्य देवता का दिन माना जाता है। इस दिन उन्हें जल चढ़ाने से हमारे जीवन की परेशानियाँ दूर होती हैं। कोई व्यक्ति अगर बहुत ही बड़ी बीमारी से जूझ रहा है, बीमारी ठीक होने का नाम नहीं ले रही है, तो रविवार को जल देना शुरू कर दे, हर रोग समाप्त हो जाएगा। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य देव को सभी ग्रहों का अधिपति माना जाता है।
जल चढ़ाते समय ये गलतियां न करें। भूलकर अगर यह गलती करते हैं तो जीवन भर पछताना पड़ेगा। इस गलती से बचने के लिए किसी भी पत्र में जल डाले पर पर गलती से भी जल नहीं गिरना चाहिए। कभी भी बिना स्नान किए सूर्य देव को जल न चढ़ाएं। जल चढ़ाते समय स्टील, चांदी, कांच और प्लास्टिक के बर्तन का उपयोग न करें। सिर्फ तांबे के पात्र का ही उपयोग करें। जल सिर के ऊपर से अर्पित करें। इससे सूर्य की किरणें हमारे शरीर पर पड़ती है। इससे हमारे सूर्य के नवग्रह भी मजबूत होते हैं। सूर्य को जल तांबे के पात्र से ही चढ़ाएं। जल में चुटकी भर रोली मिला लें। जल में लाल फूल भी डाल दें। जल चढ़ाते समय सूर्य मंत्र सूर्याय नमः, खगाय नमः, भास्कराय नमः, रव्ये नमः, भानवे नमः, आदित्याय नमः का जाप जरूर करें। नियम से जल चढ़ाने से कुंडली के सारे दोष खत्म हो जाते हैं।